हेलो डियर स्टूडेंट्स, आपका हार्दिक स्वागत करते हैं DR classes by Sonu sir में। डियर स्टूडेंट्स, आज हम आपके सामने एक बहुत जो है महत्वपूर्ण जानकारी आपके सामने लेकर के आए हैं। यह जानकारी जो स्टूडेंट्स polytechnic कर रहे हैं और जिनका फाइनल ईयर है, खास करके उनके लिए बहुत महत्वपूर्ण है। इसके साथ साथ जो है फर्स्ट ईयर या सेकेंड ईयर के स्टूडेंट हैं तो उनके लिए भी ये जानकारी बहुत महत्वपूर्ण है। तो आज का जो हमारा टॉपिक ये रहने वाला है, टॉपिक ये है कि क्या अब polytechnic diploma में जो आपकी certificate मिल रहा है, अगर आपका फाइनल ईयर में बैक लगता है तो क्या diploma certificate में भी आपका जो है बैक शो होगा या नहीं होगा, और क्या आपके मार्कशीट में जो है बैक शो होगी या नहीं होगी। तो इसी टॉपिक पर आज हम इस वीडियो में क्या करने वाले हैं, बात करने वाले हैं। डियर स्टूडेंट्स, अगर आपने जो है अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक करें और इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करें, जिससे हर बच्चे के पास जो है इस वीडियो, यह वीडियो पहुंच जाए और वह अपनी पढ़ाई को क्या कर सके, अच्छे से कंटिन्यू रख सके। तो चलिए इस गंभीर मुद्दे पर हम लोग बात करते हैं और बात करने से पहले स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, पहले क्या था कि पहले ये था कि कभी भी किसी भी स्टूडेंट्स की जो है फाइनल ईयर में बैक लग जाती थी तो वह मार्कशीट में ही शो होता था, यानी जो उसे मार्कशीट मिलती थी उसमें शो होता था, लेकिन diploma में शो नहीं होता था। लेकिन अब बीटीई बोर्ड ने इस बार से जो क्या किया है, उन्होंने diploma certificate जारी किया है। उस diploma certificate में अगर कोई स्टूडेंट जो है वह क्या करता है कि सिक्स सेमेस्टर के बाद अगर diploma पास करता है तो उसके मार्कशीट में भी बैक क्या होती है, शो होती है। इसी आ, इसको अभी हम आपको प्रूफ के साथ भी दिखाएंगे। एक हमारा स्टूडेंट्स है आ, जो है आ, जो हमारे चैनल पर हमारे चैनल को बार बार देखता है, उसने एक ऐसा स्टूडेंट था जो कि उसके साथ ऐसा हुआ है, फिर उसने जो है हमारे साथ जो है अपने diploma certificate को शेयर की। तो हमने कहा कि यह जानकारी हर बच्चे को पहुंचाना बहुत ज़रूरी है, जिससे वो अपना फाइनल ईयर में जो भी सब्जेक्ट है उनको अच्छे से प्रिपरेशन करें, जिससे उनकी बैक लगने की संभावना क्या हो, बहुत कम हो। तो चलिए सबसे पहले आपको अगर हम बता दें, अगर आप और भी आ, कोई भी जानकारी चाहते हैं तो आप हमारा जो है टेलीग्राम लिंक भी ज्वाइन कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे रखी है, वहां से जा करके आप टेलीग्राम क्या कर सकते हैं, ज्वाइन कर सकते हैं। या अगर आप टेलीग्राम चला रहे हैं और डायरेक्ट अगर सर्च करना चाहें तो आप टेलीग्राम पर सर्च कर सकते हैं गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक कानपुर, और उस ग्रुप को आप ज्वाइन कर सकते हैं। वहां से आपको पॉलिटेक्निक से संबंधित कोई भी जानकारी चाहिए तो आप वह जानकारी ले सकते हैं। तो चलिए मैं आपको दिखाता हूं कि किस प्रकार जो है बीटीई बोर्ड ने जो इस बार का क्या किया है, रिजल्ट जारी किया है। उस रिजल्ट में जो है मार्कशीट में तो शो होता ही है, साथ साथ मार्कशीट का पहले मैं एक बार वीडियो बना चुका हूं, अगर आपने नहीं देखा है तो आप जाकर के देख सकते हैं प्लेलिस्ट से। फिलहाल आज हम जो यहाँ पर बात करने वाले हैं वो मुख्य रूप से ये कि जो आपका diploma certificate है उसमें भी अब बैक शो हो रहा है। अगर आप सिक्स सेमेस्टर के बाद डिप्लोमा क्या करते हैं, पास करते हैं। सिक्स सेमेस्टर में पास करने के का मतलब ये है कि अगर आपके सिक्स सेमेस्टर के बाद अगर आपका कोई सब्जेक्ट बच जाता है तो आपके diploma certificate में भी लिख करके आएगा स्पेशल बैक। चलिए तो आपको हम दिखाते हैं वह मार्कशीट। चलिए डियर स्टूडेंट देखिए यहाँ पर अब आप यहाँ से देख सकते हैं जो चीज हम आपको यहाँ पर दिखाने वाले हैं। देखिए ये जो है आ, हमने सेफ्टी पर्पज के लिए केवल आपको उतनी मुख्य चीजें दिखा रहे हैं जो आपके लिए जरूरी है। आप देख सकते हैं कि यह जो है एक छह दो हजार बीस लखनऊ एक छह दो हजार बीस का ये छपा हुआ certificate है। सेक्रेटरी आप देख सकते हैं माननीय संजीव कुमार सिंह, और इसके जो चेयरमैन है वो विद्यासागर गुप्ता। अब आप यहां से देखिए यहां पर लिखा हुआ है अध्ययन करते हुए वार्षिक या एम्पेक्स स्पेशल बैक परीक्षा दिसंबर 2019। अब आप देख लीजिए यहां पर ये आपका diploma certificate है। diploma certificate का हमने लोवेस्ट पार्ट लिया है इसमें, बाकी हम आपको डिटेल्स जो है डिटेल्स जो है किसी और दूसरे अभ्यर्थी के पास ना पहुंचे इसलिए सारी जानकारी को छुपा दिया गया है। केवल आपको जो मुख्य रूप से हमें बताना था उस चीज को हम दिखा रहे हैं। तो देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है स्पेशल बैक पेपर परीक्षा दिसंबर 2019 में प्रथम श्रेणी में उत्तीर्ण की, इन्हें इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग लेटरल एंट्री पाठ्यक्रम में डिप्लोमा प्रदान किया जाता है। तो डियर स्टूडेंट्स अब आप भी जो है क्या करिए, अच्छे से प्रिपरेशन करिए कि आपका फाइनल ईयर तक डिप्लोमा कंप्लीट हो जाए, उसके बाद आपका किसी भी सब्जेक्ट में बैक ना रहे। अगर आपका सब्जेक्ट में बैक आ जाएगा तो आप समझिए कि आपके diploma certificate में स्पेशल बैक पेपर लिख करके आएगा। अब बात आती है कि स्पेशल बैक पेपर लिखकर आने पर क्या क्या दिक्कतें आती हैं। दिक्कतें देखिए डियर स्टूडेंट्स, वैसे अगर हम बात करें तो प्राइवेट सेक्टर वाले ही इस पर ज़्यादा ध्यान देखते हैं। उन्हें ये लगता है कि अगर आप जो है तीन साल में डिप्लोमा नहीं कंप्लीट कर पाए तो इसका मतलब आपके अंदर जो है वो प्रतिभा नहीं है। बाकी अगर जो है जॉब, तो अगर बात करें जॉब की, जॉब मिल जाएगा अगर आप जो है पढ़ने में आपके अंदर अगर टैलेंट अच्छा है तो आपको जॉब जरूर मिलेगा। दूसरी चीज़ अगर हम बात करें कि इसके गवर्नमेंट सेक्टर में क्या इफेक्ट पड़ेगा, तो डियर स्टूडेंट गवर्नमेंट सेक्टर में कोई इफेक्ट नहीं पड़ने वाला है। इससे अगर आपका स्पेशल बैक पेपर लग जाता है, स्पेशल बैक लग जाती है, वैसे ज़्यादा इफेक्ट नहीं पड़ता है। लेकिन यह जो है नहीं लगना चाहिए, ये आपको अवश्य करना चाहिए कि आपका जो है स्पेशल बैक पेपर ना लगे, यानी आप अपना diploma जो है छह सेमेस्टर में जरूर कंप्लीट कर लें। दूसरी चीज, जिन बच्चों के ग्रेस लग जाते हैं फाइनल ईयर में तो वो भी आपके मार्कशीट में लिख करके आता है, तो आप भी कोशिश करें कि आपका जो है लास्ट सेमेस्टर में कोई भी सब्जेक्ट में ग्रेस या बैक ना रहे। तो यही महत्वपूर्ण जानकारी आपके साथ हमें शेयर करनी थी। आप सभी जो है अच्छे से मेहनत करिए और अच्छे से पढ़ाई करिए। और अगर आप जो है कोई भी ऑफलाइन CLASSES पढ़ना चाहते हैं तो हमारे यहाँ ऑफलाइन CLASSES जो है दो नवंबर से स्टार्ट हो चुकी हैं। Mechanical engineering, civil engineering first year all branch और सेकेंड ईयर के मैथ थर्ड के CLASSES जो हैं वो किसी भी ब्रांच के लिए स्टार्ट हो चुकी हैं। तो अगर आप भी हमारे ऑफलाइन बैच को ज्वाइन करना चाहते हैं तो आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। हमारा मोबाइल नंबर है तिहत्तर पचपन तेरह चौरानवे चौंसठ। इस पर कांटेक्ट करके आप हमारे यहाँ offline join, offline coaching join कर सकते हैं। बाकी आपको अगर कोई भी जानकारी चाहिए तो आप हमें कॉल करके जो है जानकारी ले सकते हैं, या डिस्क्रिप्शन में हमारा लिंक दिया हुआ है, वहां से जाकर के आप telegram group ज्वाइन करके संपूर्ण जानकारी ले सकते हैं। तो चलिए अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।